दिल से thank you WhatsApp channel से जुड़ने के लिए। दस हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और हम भी, मतलब मुझे पर्सनली WhatsApp channel पे बहुत मज़ा आ रहा है क्योंकि मैं खुद से वहाँ पे अपडेट दे पा रहा हूँ, तो ये मेरे लिए बहुत अच्छा है। आप चाहो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जुड़ सकते हो स्टॉक मार्केट की बेहतरीन अपडेट के लिए। और गणपति पूजा ऑफर पर महा मेगा ऑफर पच्चीस सितंबर की online stock market master class में, जहां नौकरी से आज़ादी की तरफ एक कदम, जहां आप सीख कर खुद से ट्रेड कर सकेंगे, खुद का बॉस बन सकेंगे, खुद के डिसीजन ले सकेंगे, कब बाय करना है, कब सेल करना है, और स्पेशली जो मार्केट गिरता है तो उसमें बेच के पैसे कैसे कमाए जाते हैं, ये बहुत कम लोगों को आता है। खरीद के सब कमा लेते हैं, बुल रैली में सब पैसे कमा लेते हैं, जब बेच के पैसा कमाए वो होता है खिलाड़ी। क्योंकि आज जो सात दिन की तेजी हुई वो सिर्फ तीन दिन में मंदी हो गई, तो यानी बाइंग करने में रो रो के पैसा बन रहा है, बेच के हंस के पैसा बहुत क्विकली बनता है। तो इंट्राडे, स्विंग, पोजिशनल क्या होता है सब सिखाएंगे, हाथ पकड़ के सिखाएंगे, बच्चों की तरह स्टडी मटेरियल देंगे, ट्रेडिंग जर्नल देंगे और कॉपीराइट स्टडी मटेरियल है। इंडिया में किसी के पास कॉपीराइट नहीं है, तो बहुत कुछ मिलेगा, स्क्रीनर मिलेगा। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए, टीम से बात कीजिए, क्योंकि सीखेंगे तभी कमाएंगे। और सबसे प्यारी चीज़ टू परसेंट ट्रेडिंग रूल जो पूरे ट्रेडिंग को बदल सकता है। आज सुबह सुबह जागते ही मैंने Twitter देखा और न्यूज़ देखी कि जेपी मॉर्गन ने इंडियन बॉन्ड को अपने इमर्जिंग मार्केट bond index में ऐड कर दिया। और फिर उसके बाद तो मैसेज भरे हुए थे कि सर ये इमर्जिंग मार्केट बॉन्ड क्या है। लेकिन भैया ये समझने के लिए आपको bond market को समझना पड़ेगा, फिर जेपी मॉर्गन के bond index को समझना पड़ेगा, फिर उससे फ़ायदा किस स्टॉक को होगा डायरेक्ट या इनडायरेक्ट उसको समझना पड़ेगा। और लोगों को इंटरेस्ट होगा सिर्फ स्टॉक के नाम में, जबकि मैं बता दूं कि बिना कॉन्सेप्ट को समझे आप कभी स्टॉक से फ़ायदा नहीं ले पाएंगे। और Indian market में आने वाला है पैसे का तूफान, कितना पैसा आएगा वो भी बताएंगे। तो स्टेप बाय स्टेप समझने के लिए रेडी हो जाइए। तो क्या आपने कभी bond market में इन्वेस्ट किया है? कमेंट में बताइएगा। और जो नए लोग हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके मोटिवेट कर दीजिए। बहुत मेहनत लगती है बहुत प्यार से अच्छे कंटेंट को बनाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं bond market क्या होता है, और तब आएंगे जेपी मॉर्गन के इमर्जिंग मार्केट bond index पर। मार्केट में फंड रेज करने का दो तरीका, एक शेयर सेल का जो आईपीओ के थ्रू होता है, दूसरा तरीका होता है लोन लेने का। फिलहाल हम लोग शेयर सेल की बात नहीं करेंगे क्योंकि आज का मुद्दा बॉन्ड से रिलेटेड है और बॉन्ड लोन मार्केट के अंदर आता है। तो जब कोई कंपनी या गवर्नमेंट मार्केट से फंड रेज करता है तो एक डॉक्यूमेंट पे फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट और टाइमिंग लिख कर देता है, उसी डॉक्यूमेंट को बॉन्ड कहा जाता है। एग्जाम्पल, सरकार एक करोड़ फंड रेज करना चाहती है और ये फंड रेज करने के लिए गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट बॉन्ड लॉन्च किया। तो गवर्नमेंट बॉन्ड जो लॉन्च किया ना उसका इंटरेस्ट रेट है आठ परसेंट पर एनम और मैच्योरिटी वन ईयर। मतलब गवर्नमेंट आपसे कर्ज ले रहा है और कर्ज पे एक साल के बाद आठ परसेंट का इंटरेस्ट दे रहा है। तो डेट इंस्ट्रूमेंट फिक्स रिटर्न वाला इंस्ट्रूमेंट होता है क्योंकि इसमें इन्वेस्टर कंपनी या गवर्नमेंट को कर्ज देती है और जिस मार्केट में डेट इंस्ट्रूमेंट का ट्रांजैक्शन होता है उस मार्केट को डेट मार्केट या bond market कहा जाता है या मनी मार्केट कहा जाता है। तो उम्मीद है कि यहाँ तक आप बॉन्ड और bond market समझ गए होंगे। और इससे भी डिटेल वीडियो मैंने bond market की बना रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको ज़रूर देखिएगा क्योंकि हर एक इन्वेस्टर को bond market में इन्वेस्ट करना चाहिए थोड़ा बहुत। तो ये था पहला पड़ाव। अब आते हैं दूसरे पड़ाव पर। दूसरा पड़ाव क्या है? JP Morgan emerging market bond index क्या होता है? देखिए, जैसे स्टॉक मार्केट में निफ्टी फिफ्टी है, एक बेंचमार्क है जो स्टॉक मार्केट के परफॉर्मेंस को बताता है, वैसे ही bond market का भी index होता है जिससे bond market का परफॉर्मेंस पता चलता है। और ऐसा ही एक index है जेपी मॉर्गन का इमर्जिंग मार्केट bond index. जैसे निफ्टी फिफ्टी में मल्टीपल इंडस्ट्री के टॉप फिफ्टी कंपनी है, वैसे ही इमर्जिंग मार्केट bond index में इमर्जिंग कंट्री के बॉन्ड होते हैं, जैसे Nigeria, China, India, Brazil, South Africa, Poland, Mexico, Turkey, Argentina, Russia, ये सभी वैसे इमर्जिंग कंट्री हैं जहां गवर्नमेंट काफ़ी डेवलपमेंट का काम कर रही है और इन कामों के लिए बॉन्ड के थ्रू फंड रेज कर रही है। इमर्जिंग मार्केट bond index से ओवरऑल bond market का परफॉर्मेंस पता चलता है और ऐसा ही एक index है JP Morgan emerging market bond index. और इंडियन बॉन्ड का इस index में शामिल होने का मतलब बिल्कुल वैसा है जैसे एक नॉर्मल स्टूडेंट को रैंक होल्डर के लिस्ट में ऐड किया जाता है। और आसानी से समझना है तो कोई कंपनी निफ्टी फिफ्टी में ऐड हुई है तो उसकी वैल्यू बढ़ गई, उसका स्टैंडर्ड बढ़ गया, उसका बेंचमार्क बढ़ गया, बिल्कुल वो कहानी है। अब ये बिल्कुल कॉमन बात है कि index में ऐड होने से मार्केट पार्टिसिपेंट को उस कंपनी का लेकर व्यू पॉजिटिव हो जाता है, क्योंकि index में ऐड होने से पहले कंपनी का फंडामेंटल चेक किया जाता है और अच्छी कंपनी ही index यानी निफ्टी फिफ्टी में आती है। इसी लॉजिक के साथ जब Indian bond JP Morgan emerging market bond index में ऐड होने का न्यूज आया तो bond market में हलचल बढ़ गई, क्योंकि इससे अब इंडियन bond market में फंड का इनफ्लो बढ़ेगा, उसकी स्टैंडर्ड वैल्यू आ गई। तो 28 जून 2024 से JP Morgan emerging market bond index में इंडियन बॉन्ड ऐड होगा और 31 मार्च 2025 तक, मतलब 10 महीने में एवरी मंथ 1% वेटेज बढ़ेगा, टोटल 10% वेटेज रखा जाएगा। इंडियन गवर्नमेंट का 330 बिलियन डॉलर का बॉन्ड इस index में ऐड हो रहा है और रिपोर्ट के अनुसार अप्रॉक्स 24 से 30 बिलियन डॉलर का इनफ्लो आएगा इंडियन bond market में। और इतना फंड आने के अलावा कई बेनिफिट हैं जो मिलेंगे, जैसे एक डेटा के अनुसार इंडियन गवर्नमेंट बॉन्ड का इमर्जिंग bond index में ऐड होने के एंटीसिपेशन से ही 2022 के एंड से अभी तक इंडियन bond market में फॉरेन इन्वेस्टर का फंड 7.4 बिलियन डॉलर से 12 बिलियन डॉलर हो गया, क्योंकि उम्मीद थी ऐसा होने वाला है। करंटली एफआईआई का 28,724 करोड़ इन्वेस्टमेंट हुआ है इंडियन डेट मार्केट में और 2022 में इसी वक्त 9,000 करोड़ डेट मार्केट से विड्रॉल हुआ था।
ओवरऑल 2023 में जैन से सितंबर तक ऑलमोस्ट एफपीआई नेट इन्वेस्टर रहे हैं। सिर्फ मार्च मंथ में 2505 करोड़ का विड्रॉल हुआ था। इससे पहले 2022 में 15,911 करोड़ विड्रॉल हुआ था। ये सब देखकर क्लियर है कि इंडियन bond market का इमर्जिंग index में ऐड होने से एफपीआई का इंडियन बॉन्ड में इन्वेस्ट करने का कॉन्फिडेंस बढ़ गया है। इसके अलावा इंडिया में फॉरेन फंड आएगा तो इंडियन करेंसी मजबूत होगी, उसकी वैल्यू बढ़ेगी। तो यहाँ तक हम लोग bond market, emerging market, JP Morgan emerging market bond index, recent announcement और इससे इंडियन bond market को क्या बेनिफिट मिलेगा ये समझ चुके हैं और विदेशी लोग पैसा लगा रहे हैं पहले से, ये भी क्लियर है। अब टाइम है सबसे इंपॉर्टेंट सवाल का जो आप सब जानना चाहते हैं, भैया स्टॉक का नाम बता दीजिए जल्दी से। देखिए एक पॉइंट तो क्लियर है कि इस अनाउंसमेंट से फंड इन्वेस्ट होगा वो bond market में होगा, मतलब फंड आने से डायरेक्ट बेनिफिट नहीं है, मगर जब इंडियन बॉन्ड का डिमांड बढ़ेगा तो बॉन्ड का इंटरेस्ट रेट कम होगा, जिससे मार्केट में बॉन्ड के थ्रू कॉस्ट ऑफ बोरोइंग कम होगी। मतलब इंडिया में बॉन्ड के थ्रू कम कीमत पे फंड रेज हो जाएगा, जिससे कॉर्पोरेट्स को मार्केट से फंड रेज करना आसान होगा और इसका असर लॉन्ग टर्म में कंपनी के बिजनेस एक्सपेंशन पे दिखेगा और वो कंपनी के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो ये क्या हो गया, कंपनी के लिए इनडायरेक्ट लॉन्ग टर्म बेनिफिट हो गया। शॉर्ट टर्म देखें तो उन कंपनियों को बेनिफिट हो सकता है जो bond market में डील करते हैं, जैसे बैंक, एनबीएफसी, एएमसी, इन, इन इंडस्ट्री के स्टॉक को डायरेक्ट बेनिफिट मिलेगा क्योंकि ये सभी बॉन्ड सेल करके कमीशन अर्न कर रहे हैं। बैंक में अगर आप नाम आते हैं तो एसबीआई है, एचडीएफसी बैंक है, आईसीआईसीआई है, एक्सिस है, ये सभी क्या कर रहे हैं, बॉन्ड में डील कर रहे हैं। इसके बाद एनबीएफसी में देखते हैं तो बजाज फिनसर्व है, श्रीराम फाइनेंस है, जियो फाइनेंस है, ये सारी कंपनी क्या कर रहे हैं, बॉन्ड में डील कर रहे हैं। एएमसी कंपनी में आते हैं तो एचडीएफसी एएमसी है, आईसीआईसीआई प्रू है, निप्पॉन एएमसी है, ये कंपनियां क्या है जो Mutual fund के थ्रू बॉन्ड में इन्वेस्ट कराते हैं। अब इन तीन इंडस्ट्री के अलावा एक लिस्टेड कंपनी है जो डायरेक्टली गवर्नमेंट बॉन्ड में इन्वेस्ट करती है और गवर्नमेंट की हेल्प करती है फंड रेज करने में। ये कंपनी है पीएनबी गिल्ट्स लिमिटेड। ये पीएनबी की सब्सिडरी कंपनी है और इसका मेन बिजनेस है government securities, treasury bill, state development loan, corporate bond, interest rate swap और अदर डेट इंस्ट्रूमेंट में डील करना। इसलिए अगर मनी मार्केट में इनफ्लो बढ़ा तो पीएनबी गिल्ट्स लिमिटेड को डायरेक्ट बेनिफिट हो सकता है। और यही रीजन है कि अगर आप पीएनबी गिल्ट्स के चार्ट पे जाओगे तो आज पीएनबी गिल्ट्स में आप लोगों ने डायरेक्ट 20% की तेजी देखी और वहां पर अगर उसके चार्ट पैटर्न पे हम देखेंगे तो आप पाओगे कि कंप्लीट साइडवेज मूव था 2022 से, जहां पर 2022 में अठहत्तर रुपये का हाई लगा था, आज वो ब्रेकआउट हुआ है एज पर टेक्निकल बेसिस पे। इससे पहले 2021 में इसने 94.65 का हाई लगाया था। तो कैसी लगी लर्निंग कमेंट में बताइएगा, और कोई सवाल रहे हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच, और लोगों के साथ शेयर तो प्लीज कीजिए।
Very good news for all of you. यहाँ पर हम आ चुके हैं आपकी अपनी Website finowings dot com पर, जो अब हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल हो चुकी है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इंग्लिश, और जब हम इसको क्लिक करते हैं हिंदी पर तो ये हो जाती है हिंदी में, यानी हिंदी वाले यूज़र और इंग्लिश वाले यूज़र दोनों के लिए अब यहाँ पर सब कुछ मिलने वाला है। यानी आईपीओ की news, personal finance, technical analysis, fundamental analysis, सब कुछ आप देख रहे हो आपके सामने है। तो आप यहाँ पर आएँ, विजिट करें, पढ़ें, लोगों के साथ शेयर करें, आपको बहुत बिग लर्निंग मिलने वाली है। बहुत मेहनत से धीरे-धीरे इसके अंदर कंटेंट भरते जा रहे हैं कि वो कंटेंट आपको बहुत बेहतर कर सके। बट हमें आपका सपोर्ट और प्यार चाहिए होगा इसको बेहतर बेहतर बनाने में। जहां पर जब आप कोई भी ब्लॉग पढ़ते हैं तो नीचे में कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। हमारी टीम दिन रात लगी हुई है इसको और भी बेहतर बनाने के लिए। Thank you.